दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आप सभी का PSD में। दोस्तों मैं आप सभी के साथ इस वीडियो के जरिए ये क्वेश्चन पेपर सॉल्व कर रहा हूँ। ये है पाँच सौ छप्पन post code junior office assistant का क्वेश्चन पेपर। 2017 में इसका एग्जाम हुआ था। मैं ये क्वेश्चन पेपर इसलिए आपके सामने पेश कर रहा हूँ क्योंकि इससे बहुत सारे क्वेश्चन आपको मिल जाएंगे, क्योंकि इसमें बहुत अच्छे अच्छे प्रश्न हैं जो रिपीटेड क्वेश्चन होते हैं बहुत सारे, जो कि आपके HPSSSB के जो भी एग्जाम होने वाले, खासतौर पर क्लर्क वाले इसको विशेष तौर पर देखें क्योंकि बहुत सारे एग्जाम रिपीट होते हैं, इधर से उधर होते हैं। ठीक है, तो दोस्तों बाकी आप जो भी कुछ करिएगा, लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वो आपकी मर्जी होती है। बाकी मेरा काम है आपको सही जानकारी देना, बाकी मेरा आपका आपको कोई भ्रमित करने का कोई उद्देश्य नहीं है। आप अच्छे से प्रिपरेशन कीजिए, वीडियो देखिए, किताबें पढ़िए, जहां से जो चीज़ अच्छी लगे वही देखिए। जरूरी नहीं है कि मेरे ही वीडियो देखिए, बट अगर मैं कोई हेल्पफुल चीज़ डाल रहा हूं अगर आपके लायक, तो आप उसको जरूर देखा करें। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं। तो एक चीज़ और बता दूं कि ये वीडियो फास्ट फॉरवर्ड होगा फटाफट से, ताकि आपका ज़्यादा टाइम वेस्ट ना हो, आपको सिर्फ क्वेश्चन सुनने को मिल जाए, देखने को मिल जाए, फटाफट से आपके दिमाग में रिवाइज होता जाए। और अगर आपको थोड़ा आराम से सुनना हो तो आप ऊपर जो ऑप्शन दिया होता है राइट साइड टॉप पे, तो वहाँ से आप स्पीड स्लो कर सकते हैं। ठीक है, बाकी थोड़ा सा तेज गति से बनेगा ये वीडियो ताकि कम समय का बने। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं। जो पहला प्रश्न है, भारी वाहनों में डीजल का प्रयोग ईंधन के रूप में किया जाता है, क्योंकि दोस्तों जो इसका सही जवाब है वो है ऑप्शन ए, क्योंकि इसमें उच्च शक्ति तथा आर्थिक बचत होती है। In the heavy vehicles diesel is used as fuel because it has high power and economic saving. ठीक है, तो चलिए बढ़ते हैं अगले इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हुए। दूसरा क्वेश्चन है, प्राकृतिक रबर एक बहुलक है, the natural rubber is a polymer of. तो दोस्तों जो इसका राइट आंसर है वो है ऑप्शन ए, आइसोप्रीन। ठीक है, तो देखते हैं अगला क्वेश्चन, शुद्ध जल का पीएच कितना होता है, what is the pH of pure water. तो दोस्तों जो इसका राइट आंसर है वो है ऑप्शन बी, सात, सात पीएच वाटर का, शुद्ध वाटर का पीएच मान होता है। ठीक है, तो चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। विनेगर का मुख्य घटक क्या है? तो दोस्तों जो इसका राइट आंसर है वो है ऑप्शन सी, एसिटिक एसिड। ठीक है, एसिटिक एसिड विनेगर का मुख्य घटक, the main constituent constituent of vinegar, constituent vinegar, तो ये है एसिटिक एसिड। ठीक है, तो आते हैं पांचवें प्रश्न पे। The metal present in vitamin B twelve is, तो विटामिन बी ट्वेल्व में मौजूद होता है तो आपको मालूम होना चाहिए वो होता है कोबाल्ट, ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है। तो अब प्रश्न नंबर छः, वर्मी कंपोस्ट है एक, vermi compost is an A N. तो दोस्तों जो सिक्स का राइट आंसर है वो है option B, organic bio fertiliser. ठीक है, तो चलिए देखते हैं अगले question. Suicidal bag of cell is, कोश का आत्मघाती थैला है। तो दोस्तों जो इसका राइट आंसर है वो है ऑप्शन डी, लाइसोसोम। ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार एग्जाम में आ चुके हैं। पुरुषों में जोड़े कितने जोड़े पसलियां पाई जाती है? तो दोस्तों जो आठवें का राइट आंसर है वो है ऑप्शन डी, बारह ribs of found in man. ठीक है, पेयर ऑफ रिब्स, तो बारह पेयर होते हैं पुरुषों में पसलियों के। ठीक है, तो देखते हैं अगला क्वेश्चन, डायनासोर थे, डायनासोर वाज। तो दोस्तों जो नवे का राइट आंसर है वो है ऑप्शन बी, सरीसृप, रेपिटाइल। ठीक है, रेपिटाइल थे, डायनासोर क्या थे, रेपिटाइल, सरीसृप। तो देखते हैं अगला question, what is MRI. MRI क्या है, एमआरआई का फुल फॉर्म बताना है आपको। तो दोस्तों जो इसका राइट आंसर है वो है option A, मैग्नेटिक रेजोनेंस इमेजिंग। ठीक है, तो देखते हैं अगला क्वेश्चन, ट्यूबरक्लोसिस का कारण है, द कॉज ऑफ ट्यूबरक्लोसिस। तो दोस्तों जो ग्यारहवें का राइट आंसर है वो है option C, bacterial, bacterial disease है ये। ठीक है, ट्यूबरक्लोसिस। ठीक है, तो चलिए देखते हैं अगले क्वेश्चन। इंसुलिन एक प्रकार का है, इंसुलिन इज एक काइंड ऑफ। तो दोस्तों बारहवें का राइट आंसर है ऑप्शन सी, हार्मोन। ठीक है, इंसुलिन क्या है, एक हार्मोन है। ठीक है, तो अब देखते हैं तेरहवें का, पौधे, पौधों द्वारा भोजन तैयार करने की प्रक्रिया कहलाती है। तो process by which plants prepare their food is called. तो दोस्तों जो इसका राइट आंसर है वो है ऑप्शन ए, प्रकाश संश्लेषण, फोटोसिंथेसिस। ठीक है, तो देखते हैं अगले question, bile is stored in human being in the, मानव में पित्त का संग्रह होता है। तो दोस्तों जो चौदहवें का राइट आंसर है वो है ऑप्शन सी, पित्ताशय में, गॉल ब्लैडर। ठीक है, तो ह्यूमन स्किन इज मानव चर्म है। तो दोस्तों पंद्रहवें का जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन ए, एक ऑर्गन। ठीक है, ह्यूमन स्किन क्या है, ऑर्गन है। तो देखते हैं सोलह, सोलह प्रश्न, ए सीड इज राइप रिपन्ड, तो एक बीज है पका हुआ। तो दोस्तों सोलह का जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन बी, बीजांड, ओवुल। सत्रहवां देखते हैं, सबसे ऊंचा वृक्ष है। तो दोस्तों जो सत्रह का राइट आंसर है वो है ऑप्शन सी, सिकुआ। तो देखते हैं अगले क्वेश्चन, प्रश्न नंबर अट्ठारह, what is mixed farming, मिश्रित कृषि क्या है। तो दोस्तों अट्ठारहवें का राइट आंसर है ऑप्शन बी, अनेक फसलों को उगाना तथा पशुपालन करना। ठीक है, बहुत बार एग्जामों में पूछा गया है, अलग अलग एग्जामों में। ठीक है, ये बहुत नॉर्मल क्वेश्चन है, हर जगह ही आता है और लगभग सभी लोग सही कर लेते हैं। तो उन्नीसवें का जो प्रश्न है, केंचुए कृषक मित्र कहलाते हैं क्योंकि, तो दोस्तों जो उन्नीस का राइट आंसर है वो है ऑप्शन ए, वे मृदा को रंध्रमय बनाते हैं, इट मेक्स सॉइल पोरस। ठीक है, तो देखते हैं अगला क्वेश्चन, केसर पादप के किस भाग से प्राप्त किया जाता है, saffron is obtained from which part of plants. तो दोस्तों जो बीसवें का राइट आंसर है वो है ऑप्शन सी, स्टिग्मा। ठीक है, तो चलिए देखते हैं अगले इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, निम्न में से क्या चाय के उत्तेजन प्रभाव के लिए जिम्मेदार है, which one of the following is responsible for the stimulating effect of tea. तो दोस्तों जो इक्कीसवें का राइट आंसर है वो है option A, option A alkaloid. ठीक है, एल्केलॉइड चाय के उत्तेजन प्रभाव के लिए जिम्मेदार है। ठीक है, तो देखते हैं अगला प्रश्न, पश्मीना ऊन अपनी उष्णता के लिए प्रसिद्ध है, इसे प्राप्त किया जाता है। तो दोस्तों जो बाईस का जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन ए, बकरे से। Pashmina wool famous for it is warmth is obtained from goat. ठीक है, तो देखते हैं अगला question, encryption is cyber world queens. तो एनक्रिप्शन का मतलब क्या होता है, साइबर दुनिया में एनक्रिप्शन से आशय है। तो दोस्तों जो तेईसवें का राइट आंसर है वो है ऑप्शन सी, पहुंच गमन रोकने के लिए पासवर्ड का एल्गोरिथमिक अल्ट्रेशन स्क्रैबल्ड डेटा में करना। ठीक है, तो ये भी रिपीटेड क्वेश्चन है, आप इसको याद रखिए कि क्या है ये। ठीक है, क्योंकि रिपीट क्वेश्चन, रिपीटेड क्वेश्चन है ये सब, कंप्यूटर के तो ज़्यादातर रिपीटेड क्वेश्चन ही आते हैं। ठीक है, तो चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन, सुपर कंप्यूटर का जनक कौन है? तो दोस्तों चौबीसवें का जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन सी, सेम सेमोर क्रे। ठीक है, सेमोर क्रे सुपर कंप्यूटर का जनक कहा जाता है, सुपर कंप्यूटर का सेमोर क्रे को। ठीक है, तो 25 का देखते हैं, निम्न में निम्न कौन सी कंप्यूटर लैंग्वेज एक कार्यविधि उन्मुख लैंग्वेज नहीं है? Which one of the following computer language is not the procedure oriented language? तो दोस्तों जो 25 का राइट आंसर है वो है ऑप्शन डी, सिमुला। ठीक है, बाकी सभी लैंग्वेजेस हैं कंप्यूटर की। तो देखते हैं छब्बीसवां प्रश्न, निम्न में से कौन सा एक एप्लीकेशन यूनिक्स को एक परिचालन प्रणाली के रूप में प्रयोग करता है? तो दोस्तों 26 का जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन डी, ये सभी। ठीक है, एप्लीकेशन यूनिक्स के परिचालन परिचालन प्रणाली के रूप में उपयोग किया जाता है, internet servers, mobile devices, work station. ठीक है, तो चलिए देखते हैं अगले इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, निम्न कौन सा एक इंटरनेट प्रोटोकॉल वर्जन सर्वाधिक परिनियोजित इंटरनेट लेयर प्रोटोकॉल है? तो दोस्तों 27 का जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन बी, IPv4। ठीक है, IPv4 internet protocol version सर्वाधिक परिनियोजित इंटरनेट लेयर प्रोटोकॉल है। Which one of the following internet protocol version is the most deployed internet layer protocol? Most deployed internet layer protocol है IPv4। ठीक है, तो चलिए देखते हैं अगला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, कंप्यूटर फायरवॉल क्या है? तो दोस्तों जो 28 का जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन बी, यह एक सॉफ्टवेयर तथा हार्डवेयर आधारित प्रोग्राम है जो चुनौतियों से रक्षण करता है तथा इंटरनेट नेटवर्क को सुरक्षित करता है। What is the computer firewall? It is software it is software और hardware based program to protect against threats and make the internet network secure. ठीक है, तो चलिए देखते हैं अगले क्वेश्चन 29, सुपर कुकी क्या है? What is the super cookie? तो दोस्तों जो इसका राइट आंसर है उनतीस का वो है ऑप्शन सी, यह कुकी पब्लिक प्रत्यय सुफिक्स डोमेन के साथ होती है। तो दोस्तों इंग्लिश में देखें तो it is a cookie with a public suffix domain. ठीक है, तो चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन, निम्न में से कौन सा माइक्रो प्रोसेसर विश्व का पहला व्यापारिक तौर पर उपलब्ध माइक्रो प्रोसेसर है? तो दोस्तों तीसवें का जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन डी, इंटेल 4004। ठीक है, which one of the following micro processor processor in the world world's first commercially available micro processor? तो दोस्तों वो था इंटेल 4004। ठीक है, तो चलिए देखते हैं अगले important question, most commonly used operating system in the super computer is. Super computer में सर्वाधिक सामान्य तौर पर उपयुक्त ऑपरेटिंग प्रणाली है। तो दोस्तों जो 31 का राइट आंसर है वो है option C, Linux OS, Linux operating system. ठीक है, Linux operating system super computer का प्रयुक्त होने वाला ऑपरेटिंग सिस्टम है आमतौर पे। ठीक है, तो चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन, कंप्यूटर विज्ञान का जनक कौन है? तो दोस्तों जो 32 का राइट आंसर है वो है ऑप्शन डी, Alan Turing. Alan Turing computer का, कंप्यूटर विज्ञान का जनक है, कंप्यूटर साइंस का, ठीक है। तो देखते हैं अगला क्वेश्चन, यापनीय एक संप्रदाय था, यापनीय। तो दोस्तों 33 का जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन ए, जैन धर्म का। यापनीय जैन धर्म का एक संप्रदाय था, ठीक है, school of, school of Jain Dharma, Yapaniya was a school of Jain Dharma, ठीक है। तो देखते हैं अगला क्वेश्चन, सारनाथ बुद्ध के जीवन के किस पहलू से संबंध रखता है? तो देखिए दोस्तों History के बहुत अच्छे अच्छे प्रश्न आ रहे हैं। तो 34 का जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन ए, प्रथम धर्मोपदेश, फर्स्ट सरमन, ठीक है। Sarnath is associated with which aspect of Buddha's life, तो फर्स्ट सेरेमन, ठीक है। तो देखते हैं अगले महत्वपूर्ण प्रश्न, the great scholar बना Banabhatta live during the reign of, महान विद्वान बाणभट्ट किसके शासनकाल में रहे हैं? तो देखिए दोस्तों मैंने आपके साथ ये सभी क्वेश्चन डिस्कस किए हैं वीडियो के जरिए। मैंने आपको बताया कि ये सारे क्वेश्चन रिपीटेड है, मैं बहुत सारे एग्जामों में देखे हुए इसलिए ही आपके साथ शेयर करता हूँ। तो आप उन वीडियो को जरूर देखें, History के भी, Political के भी, विज्ञान के भी, सभी सब्जेक्ट पे वीडियो बना रहा हूँ, देख लिया करें, ठीक है भाई लोगों। तो इसका जो राइट आंसर है 35 का वो है ऑप्शन सी, हर्षवर्धन से संबंधित है बाणभट्ट, ठीक है। हर्षचरित भी लिखी थी बाणभट्ट जी ने, ठीक है, और कादम्बरी भी उनकी प्रमुख रचना थी। तो देखते हैं अगला क्वेश्चन, जौबनी एक परंपरागत नृत्य शैली है जो उत्तर पूर्वी भारत में प्रस्तुत हो रही है, होती रही है। तो दोस्तों 36 का जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन ए, डीमा साहू द्वारा, ठीक है। तो देखते हैं अगला क्वेश्चन, निम्न में से कौन सी एक नृत्य नाटिका है, नृत्य नाटिका है, which which of the following is a dance drama. तो दोस्तों 37 का जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन डी, कथकली, ठीक है, कथकली। देखते हैं अगला क्वेश्चन, भारत की पहली बोलती फिल्म 1931 में निर्मित थी, कौन सी? India's first talkie film produced in 1931 was. तो दोस्तों जो 38 का राइट आंसर है वो है ऑप्शन सी, आलम आरा, वो पहली बोलती फिल्म, ठीक है। तो चलिए देखते हैं अगले प्रश्न, निम्न कौन सा स्थल प्रागैतिहासिक चित्रकला के लिए प्रसिद्ध है? Which one of the following sites famous for pre historic paintings. तो दोस्तों 39 का जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन सी, भीमबेटका, ठीक है, भीमबेटका प्रागैतिहासिक चित्रकला के लिए प्रसिद्ध है, ठीक है। तो देखते हैं अगला question, at which place the famous enigmatic Trimurti Sadashiva Sadashiva अवस्थित है, लोकेटेड, किस स्थान पे प्रसिद्ध गूढ़ त्रिमूर्ति सदाशिव अवस्थित है? तो दोस्तों 40 का जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन सी, एलिफेंटा, ठीक है। तो चलिए देखते हैं अगला महत्वपूर्ण प्रश्न, गांधार कला एक संयोजन है। तो दोस्तों जो इसका राइट आंसर है 41 का वो है ऑप्शन बी, भारतीय कला तथा ग्रीक कला शैली का संयोजन है। ये मैंने History के क्वेश्चन में डिस्कस किया है, आज भी आप देख सकते हैं वीडियो में। नील दर्पण पुस्तक किसने लिखी थी? दोस्तों 42 का जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन ए, दीनबंधु मित्र, ठीक है। तो चलिए देखते हैं अगले महत्वपूर्ण प्रश्न, संगत अवतरण तालकपियम किस विषय की कृति है? तो दोस्तों जो इसका राइट आंसर है 43 का वो है ऑप्शन ए, गुरु गोविंद सिंह, सॉरी, तो इसका राइट आंसर है व्याकरण। ठीक है, तो देखते हैं अगला क्वेश्चन, वैसाखी उत्सव मनाया जाता है। तो दोस्तों 44 का जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन सी, खालसा पंथ की स्थापना पर वैसाखी सेलिब्रेट किया जाता है। ठीक है, तो चलिए देखते हैं अगला महत्वपूर्ण प्रश्न। निम्न कौन सा उत्सव पौराणिक राजा बाली से घनिष्ठ रूप से जुड़ा हुआ है? बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, पूछा जा सकता है। Which of the following festival is closely related to the legendary king Bali? तो दोस्तों जो इसका राइट आंसर है 45 का वो है ऑप्शन ए, ओणम बाली से जुड़ा हुआ है। ठीक है, तो चलिए देखते हैं अगला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। निम्न कौन सा नेता कभी भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अध्यक्ष नहीं बना? तो दोस्तों जो ये क्वेश्चन है बहुत अच्छा क्वेश्चन है, 46 का जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन ए, बाल गंगाधर तिलक जी कभी भी भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष नहीं बने। ठीक है, बाकी इनमें जो भी दिए गए हैं ये सारे के सारे कांग्रेस के अध्यक्ष रह चुके हैं भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के। तो देखते हैं अगला क्वेश्चन, निम्न में से कौन देशबंधु नाम से जाना जा, जाना गया था? तो दोस्तों 47 का जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन सी, चितरंजन दास को देशबंधु के नाम से जाना जाता है। ठीक है, तो देखते हैं अगला question, All India Trade Union Congress की स्थापना की गई थी। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, बहुत बार आया हुआ है। 48 का जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन बी, 1920 में All India Trade Union Congress की स्थापना की गई थी 1920 में। तो दोस्तों देखते हैं अगला क्वेश्चन, महात्मा गांधी भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष बने थे। तो दोस्तों बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, आप लोगों ने ज़्यादातर पढ़ा भी होगा। 49 का जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन सी, बेलगाम अधिवेशन 1924। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का एकमात्र ऐसा अधिवेशन जो गाँव में हुआ था। ठीक है, तो चलिए देखते हैं अगला महत्वपूर्ण प्रश्न, किसे आर्थिक राष्ट्रवाद के प्रणेता के रूप में याद किया जाता है? तो दोस्तों पचासवें का जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन ए, आर सी दत्त को, चितरंजन दास, आर सी दत्त को, सॉरी। ठीक है, तो देखते हैं अगला क्वेश्चन, आर सी दत्त को आर्थिक राष्ट्रवाद के प्रणेता के रूप में याद किया जाता है। Who is remembered as the pioneer of economic nationalism? ठीक है, इकोनॉमिक नेशनलिज्म के लिए किसे जाना जाता है? आर सी दत्त को। देखते हैं अगला क्वेश्चन, कैबिनेट मिशन की अध्यक्षता किसने की थी? तो दोस्तों 51 का जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन सी, पी लॉरेंस ने। ठीक है, तो देखते हैं अगला क्वेश्चन, निम्न में से कौन अगस्त प्रस्ताव अगस्त ऑफर इस से संबंधित था? तो दोस्तों जो 52 का राइट आंसर है वो है ऑप्शन ए, लॉर्ड लिनलिथगो को। ठीक है, तो who of the following was associated with the August offer, तो इनमें से लॉर्ड लिनलिथगो को इससे संबंधित था। ठीक है, तो चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। भारत का लौह पुरुष किसे कहा गया था? तो दोस्तों जो 53 का राइट आंसर है वो है ऑप्शन ए। आप सभी को मालूम होगा सरदार वल्लभ भाई पटेल को भारत का लौह पुरुष कहा जाता है, आयरन मैन ऑफ इंडिया, और भारत का बिस्मार्क भी कहा जाता है। ठीक है, क्योंकि इन्होंने भारत का एकीकरण किया था। तो देखते हैं अगला question, who is known as Loknayak? Loknayak किसे कहा जाता है? तो दोस्तों 54 का जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन सी, जयप्रकाश नारायण जी को लोकनायक कहा जाता है। ठीक है, तो देखते हैं अगला क्वेश्चन 55। तो 55 है, भारत छोड़ो आंदोलन किसके विरोध में चलाया गया था? तो दोस्तों बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, तो इसका जो राइट आंसर है वो है option C, Cripps proposal, Cripps mission के खिलाफ। ठीक है, क्रिप्स का प्रस्ताव के खिलाफ। ठीक है, तो चलिए बढ़ते हैं अगले इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की ओर। भारत का प्रथम राज्य जिसका निर्माण भाषागत आधार पर किया गया था, तो दोस्तों 56 का जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन सी। बहुत बार क्वेश्चन एग्जामों में पूछा गया है, आंध्र प्रदेश उन्नीस सौ सत्तावन में या उन्नीस सौ छप्पन में, उन्नीस सौ सत्तावन में भाषा, भाषा के आधार पर राज्यों का गठन किया गया था। ठीक है, तो देखते हैं अगला क्वेश्चन, किस वर्ष छब्बीस अक्टूबर को जम्मू जम्मू और कश्मीर भारत एक, भारत का एक अभाज्य अंग बन गया था, बना था। तो दोस्तों जो फिफ्टी सेवन का जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन ए, फिफ्टी नाइनटीन फोर्टी सेवन में। ठीक है, तो देखते हैं अगला क्वेश्चन, निम्न में से किसे सर्वोदय योजना का प्रारूप तैयार किया था, किसने सर्वोदय योजना का प्रारूप तैयार किया था? Who among the following drafted the Sarvodaya plan. तो दोस्तों 58 का जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन सी, जयप्रकाश नारायण जी ने। ठीक है, तो चलिए देखते हैं अगले महत्वपूर्ण प्रश्न। कौन क्रांतिकारी कारागार में चौंसठ दिनों के उपवास के पश्चात शहीद हुआ था? तो दोस्तों 59 का जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन ए, जतीन दास जी शहीद हुए थे। चौंसठ दिन तक की उन्होंने उपवास किया था, ठीक है, फास्ट किया था, तब उसके बाद उनकी डेथ हुई थी जतीन दास जी की। ठीक है, देखते हैं अगला क्वेश्चन, रानी गैदीनलियू एक, एक निडर स्वतंत्रता सेनानी थी जो तत्कालीन ब्रिटिश इंडिया के किस भाग से संबंधित थी? तो दोस्तों जो 60 का राइट आंसर है वो है ऑप्शन बी, मणिपुर। ठीक है, रानी गैदीनलियू कहाँ से रिलेटेड है? मणिपुर से। ठीक है, तो देखते हैं अगला क्वेश्चन, राज्यसभा के सदस्य गण है, the member of the Rajya Sabha are. तो दोस्तों जो 61 का राइट आंसर है वो है ऑप्शन सी, परोक्ष निर्वाचित होते हैं, इलेक्टेड इनडायरेक्टली। ठीक है, राज्य की विधानसभा के सदस्य चुनते हैं इनको। ठीक है, इनडायरेक्टली, डायरेक्ट इन, ये इनका लोगों के द्वारा डायरेक्ट निर्वाचन नहीं होता है, जैसे लोकसभा सदस्य के लिए हम लोग मतदान करते हैं। ठीक है, तो देखते हैं अगला क्वेश्चन, लोकसभा के सदस्यों की स्थिर संख्या है, what is the fix number of member of Lok Sabha. तो दोस्तों 62 का राइट आंसर है वो है ऑप्शन बी, 545। ठीक है, तो चलिए देखते हैं अगले महत्वपूर्ण प्रश्न, प्रोटेम अध्यक्ष का कार्य है, तो इसका जो राइट आंसर है 63 का वो है ऑप्शन ए, सदस्यों का शपथ ग्रहण, स्वेरिंग मेंबर्स। ठीक है, तो देखते हैं अगला प्रश्न, शून्यकाल क्या है, व्हाट इज जीरो आवर. तो दोस्तों 64 का जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन सी, जब अति महत्व के विषय उठाए गए हो, when matters of utmost importance are raised. ठीक है, तो चलिए देखते हैं अगले प्रश्न, लोक लेखा समिति अपना प्रतिवेदन किसे सौंपती है? तो दोस्तों 65 का जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन सी, लोकसभा के अध्यक्ष के पास, स्पीकर ऑफ लोकसभा। ठीक है, तो देखते हैं अगला क्वेश्चन, सर्वोच्च न्यायालय द्वारा कितने प्रकार के परमादेश जारी किए जाते हैं? How many types of writs can be issued by the Supreme Court. तो दोस्तों जो 66 का राइट आंसर है वो है ऑप्शन ए, पांच रिट्स जारी की जाती है। Which, which of the following is not appointed by the governor. तो दोस्तों जो इसका राइट आंसर है वो है ऑप्शन 67 का डी, जज ऑफ हाई कोर्ट गवर्नर द्वारा अपॉइंटेड नहीं किए जाते हैं। ठीक है, तो चलिए देखते हैं अगले महत्वपूर्ण प्रश्न। राज्यपाल का वेतन किस प्रभार में लिया जाता है? The salary of the governor is charged on. तो दोस्तों 68 का जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन डी, राज्य की समेकित निधि से, the consolidated fund of the state. ठीक है, तो देखते हैं अगला क्वेश्चन। पंचायती राज की तीन स्तरीय प्रणाली प्रारंभ प्रारंभ में अनुशंसित की गई थी कौन सी कमेटी के द्वारा? तो दोस्तों जो इसका राइट आंसर है 69 का वो है option A, Balwant Rai Mehta committee के द्वारा पंचायती राज की त्रिस्तरीय प्रणाली की अनुशंसा की गई थी। The three tier system of Panchayat Raj was initially recommended by Balwant Rai Mehta committee. ठीक है, तो चलिए देखते हैं अगले इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। प्रिया साफ्ट का संबंध है, तो दोस्तों जो इसका राइट आंसर है 70 का वो है ऑप्शन ए, पंचायत से। ठीक है, पंचायत से रिलेटेड है प्रिया सॉफ्ट। द्वितीय प्रशासनिक सुधार आयोग का अध्यक्ष कौन है? Who is the chairman of second administrative reforms commission? तो दोस्तों 671 का जो राइट आंसर है वो है option C, Veerappa Moily, M Veerappa Moily. तो देखते हैं अगला क्वेश्चन। भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद को प्रभावशाली कर आर्थिक आपातकाल की घोषणा की जा सकती है? तो दोस्तों जो 72 का राइट आंसर है वो है ऑप्शन ए, 360 में वित्तीय आपाल का आपातकाल की आपातकाल का उपबंध किया गया है। ठीक है, तो देखते हैं अगला क्वेश्चन। भारत संविधान के द्वारा कितनी भाषाओं को मान्यता प्रदान की गई है? तो दोस्तों जो इसका राइट आंसर है 73 का वो है ऑप्शन सी, 22 भाषाओं को मान्यता दी गई है। ठीक है, संविधान की आठवीं अनुसूची में। ठीक है, तो चलिए बढ़ते हैं अगले महत्वपूर्ण प्रश्नों की ओर। भारतीय संविधान की ग्यारहवीं अनुसूची में निम्न में से क्या निहित है? तो दोस्तों जो 74 का राइट आंसर है वो है ऑप्शन बी। देखिए अनुसूचियों से कोई ना कोई प्रश्न जरूर आ जाता है Political साइंस से, इसलिए 12 की 12 अनुसूचियों को देख लीजिएगा। ठीक है, तो ग्यारहवीं अनुसूची पंचायती राज के प्रावधान से संबंधित है। ठीक है, तो देखते हैं 75 क्वेश्चन। निम्न में से कौन सी स्कीम भारत के राष्ट्रीय साक्षरता मिशन का पुनर्गठित स्वरूप है? Which one of the following schemes is the recast form of the national literacy mission of India? तो दोस्तों जो इसका राइट आंसर है 75 का वो है ऑप्शन बी, साक्षर भारत। तो चलिए बढ़ते हैं अगले इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की ओर। आम आदमी बीमा योजना के अंतर्गत किनको सामाजिक सुरक्षा प्रदान की गई? तो दोस्तों जो 76 का राइट आंसर है वो है ऑप्शन ए, ग्रामीण क्षेत्रों में रहने वाले सभी भूमिहीन श्रमिकों को, all landless labourers living in rural area. ठीक है, तो चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन। राष्ट्रीय रोज, ग्रामीण रोजगार गारंटी स्कीम प्रारंभिक तौर पर चलाई गई थी। National rural employment guarantee scheme was launched initially in. तो दोस्तों जो 77 का राइट आंसर है वो है ऑप्शन सी, 200 जिलों में। ठीक है, तो देखते हैं अगले महत्वपूर्ण प्रश्न। नीति आयोग स्टैंड फॉर, तो नीति आयोग का आशय क्या है, इसका फुल फॉर्म क्या है? तो दोस्तों जो 78 का राइट आंसर है वो है option A, national institution for transforming India. ठीक है, तो देखते हैं अगला प्रश्न। केंद्रीय चावल अनुसंधान संस्थान कहाँ अवस्थित है? दोस्तों बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, तो इसका जो राइट आंसर है 79 का वो है ऑप्शन सी, कटक उड़ीसा में। ठीक है, केंद्रीय चावल अनुसंधान संस्थान कहाँ है? कटक उड़ीसा में। ठीक है, देखते हैं अगला क्वेश्चन। गिल्ट एज का अर्थ है, तो दोस्तों जो 80 का राइट आंसर है वो है ऑप्शन ए, सरकारी प्रतिभूतियों की market, market of government securities. Gilt edge क्या है? मार्केट ऑफ गवर्नमेंट सिक्योरिटीज। ये है आपके Economics की टर्म्स, इसलिए Economics की जो भी टर्मिनोलॉजी उनको अक्सर पढ़ लिया करें, क्योंकि नॉर्मली Economics के जो भी नॉर्मल एग्जाम होते हैं उसमें टर्मिनोलॉजी से ही क्वेश्चन पूछे जाते हैं, जो शब्दावलियाँ होती है अर्थशास्त्र की। ठीक है, तो चलिए देखते हैं अगले महत्वपूर्ण प्रश्न। भारत में बैंकों द्वारा किए जाने वाले ऋण में किस क्षेत्र को प्राथमिकता दी गई है? तो दोस्तों जो 81 का राइट आंसर है वो है ऑप्शन डी, उपरोक्त सभी के लिए। एग्रीकल्चर के लिए भी, वीक सेक्शन, वीकर सेक्शन के लिए, कमजोर वर्गों के लिए, सूक्ष्म तथा लघु उद्यमों के लिए, माइक्रो एंड स्मॉल एंटरप्राइजेस सभी के लिए। ठीक है, तो देखते हैं अगला महत्वपूर्ण प्रश्न, अवमूल्यन का प्रमुख उद्देश्य है, the major aim of devolution is to. तो दोस्तों जो 82 का राइट आंसर है वो है ऑप्शन बी, निर्यात को बढ़ावा देने के लिए। ठीक है, एनकरेज एक्सपोर्ट्स। देखते हैं अगला क्वेश्चन, भारत में बीमा व्यवसाय का नियमन होता है किसके द्वारा? तो दोस्तों 83 का जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन सी, इरडा के द्वारा। ठीक है, तो देखते हैं अगले क्वेश्चन, चुंगी की वसूली और संग्रहण किया जाता है। तो दोस्तों जो 84 का राइट आंसर है वो है ऑप्शन ए, स्थानीय निकायों द्वारा, लोकल बॉडीज के द्वारा। Octroi is levied and collected by, चुंगी की वसूली स्थानीय निकायों द्वारा की जाती है, लोकल बॉडीज द्वारा की जाती है। भारत में सर्वप्रथम बिजली की आपूर्ति कहाँ से आरंभ की गई थी? तो दोस्तों जो 85 का राइट आंसर है वो है ऑप्शन ए, दार्जिलिंग से। ठीक है, तो देखते हैं 86वां क्वेश्चन, तो पद पेपर गोल्ड से आशय है, the terms paper gold means. तो दोस्तों जो इसका राइट आंसर है 86 का वो है option C, special drawing right, SDR of the IMF. ठीक है, आईएमएफ का विशिष्ट आहरण अधिकार एसडीआर। एसडीआर कौन जारी करता है? आईएमएफ, इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड। ठीक है, इसके बारे में विस्तार से जानकारी ले लीजिएगा क्योंकि बहुत अच्छा क्वेश्चन है। ठीक है, तो चलिए देखते हैं अगला महत्वपूर्ण प्रश्न, निम्न में से क्या एक मर्कोसुर सर्दन कॉमन मार्केट का सदस्य नहीं है? M E R S C O S U R. तो दोस्तों 87 का जो राइट आंसर है वो है option A, Chile. Which one of the following state has the longest coast line? किस निम्न में से किस राज्य की सर्वाधिक लंबी तटरेखा है? जैसे कि मैंने ये क्वेश्चन डिस्कस भी किया है। तो दोस्तों जो 88 का राइट आंसर है वो है ऑप्शन ए, गुजरात, सबसे ज़्यादा शेयर करता है कोस्ट लाइन। पश्चिमी घाट है। तो दोस्तों जो 89 का राइट आंसर है वो है ऑप्शन ए, पठारों के कगार। ठीक है, तो देखते हैं अगला प्रश्न, किस देश के साथ भारत की सबसे लंबी अंतर्राष्ट्रीय सीमा बनती है? तो दोस्तों जो 90 का राइट आंसर है वो है ऑप्शन डी, बांग्लादेश के साथ सबसे ज़्यादा इंटरनेशनल बॉर्डर शेयर करता है भारत बांग्लादेश के साथ। ठीक है, तो चलिए बढ़ते हैं अगले महत्वपूर्ण प्रश्नों की ओर। जांस्कर श्रेणी अवस्थित है, Zanskar range is situated in. तो दोस्तों 91 का जो राइट आंसर है वो है option C, Jammu and Kashmir में। ठीक है, 91 का सी।
तो 92 देखते हैं, निम्न किस राज्य में विश्व का सबसे बड़ा फ्रेश वाटर द्वीप है? फ्रेश वाटर आइसलैंड कहाँ पे है? तो दोस्तों जो 92 का राइट आंसर है वो है ऑप्शन ए असम में। असम में फ्रेश वाटर का सबसे बड़ा आइसलैंड है, ठीक है, विश्व का। काफ़ी इंपॉर्टेंट है, विश्व का हो जाता है तो काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है प्रश्न। निम्न कौन सी नदी एक नदी मुख का निर्माण करती है? Which one of the following rivers form an estuary estuary. तो 93 का जो राइट आंसर है दोस्तों वो है ऑप्शन डी नर्मदा। ठीक है, तो चलिए बढ़ते हैं अगले महत्वपूर्ण प्रश्नों की ओर। बादलों में बरसात प्रेरित करने की तकनीकी कहलाती है। तो दोस्तों जो 94 का राइट आंसर है वो है option B cloud seeding. Cloud seeding कहलाती है। Technique of inducing rain from cloud is called cloud seeding. ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार देखा है एग्जाम में मैंने ये। निम्न में से कौन सा भारत में स्थापित किया गया पहला राष्ट्रीय पार्क है? तो दोस्तों 95 का जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन ए कॉर्बेट। कई जगह आपको हेली दिखा रहेगा, हेली कॉर्बेट नेशनल पार्क। ठीक है, पहले इसका नाम हेली हुआ करता था, बाद में कॉर्बेट रखा गया। किस प्रकार की मृदा अधिकतम जल की मात्रा धारण करती है? तो दोस्तों जो 96 का राइट आंसर है वो है ऑप्शन ए क्ले। ठीक है, तो देखते हैं अगले महत्वपूर्ण प्रश्न। टेरेस फार्मिंग की जाती है, टेरेस फार्मिंग इज डन. तो 97 का जो राइट आंसर है वो है option B on the slope of hills, पहाड़ियों की ढलान पर। ठीक है, तो देखते हैं अगला महत्वपूर्ण प्रश्न, निम्न कौन सी एक खरीफ फसल नहीं है? तो दोस्तों जो इसका राइट आंसर है वो है ऑप्शन बी, 98 का बी सरसों। बाकी सारी की सारी फसलें खरीफ की फसलें है। ठीक है, सरसों खरीफ की फसल नहीं होती है, ये रबी की फसल होती है। तो देखते हैं अगला महत्वपूर्ण प्रश्न, टिहरी बांध निम्न किस नदी पर बना है? तो दोस्तों जो 99 का राइट आंसर है वो है ऑप्शन ए भगीरथी नदी पर। ठीक है, तो देखते हैं अगला प्रश्न, निम्न में से किसे भारत का श्रिम्प झींगा कैपिटल कहा जाता है? Which one of the which of the following is called a shrimp capital of India? तो दोस्तों 100 का जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन सी नेलोर। ठीक है, नेलोर को कहते हैं श्रिम्प कैपिटल ऑफ इंडिया। ठीक है, तो चलिए बढ़ते हैं अगले महत्वपूर्ण प्रश्नों की ओर। निम्न कौन सा राज्य भारत में रॉक फास्फेट का सबसे बड़ा उत्पादक है? Which one of the following state is largest producer of rock phosphate in India? तो दोस्तों 101 का जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन ए राजस्थान। दक्षिण भारत का मैनचेस्टर है, Manchester of South India is. तो दोस्तों 102 का जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन सी कोयम्बटूर। ठीक है, याद रखना बहुत अच्छा क्वेश्चन है। निम्न में से कौन सा भारत का कृत्रिम बंदरगाह है? तो दोस्तों जो 103 का राइट आंसर है वो है ऑप्शन ए चेन्नई। निम्न में से कौन सा भारत का कृत्रिम बंदरगाह है? आर्टिफिशियल पोर्ट ऑफ इंडिया। ठीक है, तो वो है चेन्नई। बाकी सारे के सारे नेचुरल है, मैंगलोर भी, कांडला भी, हल्दिया भी। ठीक है, तो चलिए बढ़ते हैं अगले इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की ओर। 104 जनगणना 2011 के अनुसार निम्न में से कौन सा भारत का सबसे बड़ा जनजाति समूह है? तो दोस्तों जो 104 का राइट आंसर है वो है option C Bhil, largest tribal group of India as per census 2011। ठीक है, तो चलिए बढ़ते हैं अगले महत्वपूर्ण प्रश्न की ओर।
रेड डेटा बुक उन प्रजातियों के बारे में सूचना देती है जो कि जो कि red data book gives information from information about species which are. दोस्तों जो 105 का राइट आंसर है वो है ऑप्शन सी, खतरे में है, एंडेंजर्ड। ठीक है, तो दोस्तों S P M stand for, तो दोस्तों जो इसका राइट आंसर है वो है option C, suspended particular matter. ठीक है, सस्पेंडेड पर्टिकुलर मैटर। तो देखते हैं अगला प्रश्न 107, ओजोन छिद्रों की अधिक चर्चा होती है। तो दोस्तों 107 का जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन ए, ध्रुवों पर, पोल्स पर, पोल्स में ज़्यादा चर्चा होती है किस चीज़ की, ओजोन छिद्रों की। ठीक है, तो चलिए बढ़ते हैं अगले महत्वपूर्ण प्रश्नों की ओर। 108, शोला वन है, शोला फॉरेस्ट आर. तो दोस्तों जो 108 का राइट आंसर है वो है ऑप्शन बी, उष्णकटिबंधीय पर्वतीय वन, ट्रॉपिकल माउंटेन फॉरेस्ट। ठीक है, तो देखते हैं अगला प्रश्न, अगला महत्वपूर्ण प्रश्न, भारत में सबसे अधिक संख्या में टाइगर रिजर्व मौजूद है। तो दोस्तों जो 109 का राइट आंसर है वो है ऑप्शन ए, मध्य प्रदेश में। ठीक है, तो चलिए देखते हैं अगले महत्वपूर्ण प्रश्न, वैश्विक तापन के लिए कौन सी गैस जिम्मेदार है? तो दोस्तों 110 का जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन सी, कार्बन डाइऑक्साइड। जो गैसें दी गई इनमें से कार्बन डाइऑक्साइड सबसे ज़्यादा जिम्मेदार है। भारत में सबसे पुराना कोयल क्षेत्र है, कोयल फील्ड इन इंडिया, कोयला का क्षेत्र है। तो दोस्तों जो 111 का राइट आंसर है वो है ऑप्शन बी, रानीगंज, जो कि वेस्ट बंगाल में है। डिस्कशन भी किया है आपके साथ। ठीक है, तो चलिए बढ़ते हैं अगले महत्वपूर्ण प्रश्नों की ओर। फोर्ब्स की उद्यम सूची में किसका नाम भारत का सबसे धनवान व्यक्ति में रखा गया है? तो दोस्तों ये Current Affairs का क्वेश्चन है, पुराना है, फिर भी देख लेते हैं। इसके बीच में आपको लॉजिकल रीजनिंग के क्वेश्चन थे इसलिए सेलेक्ट नहीं किए, आपको जीके के क्वेश्चन ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। लॉजिकल रीजनिंग नॉर्मल वाली थी इसलिए मैंने शेयर नहीं की इसमें। तो 124 का जो राइट आंसर था वो था ऑप्शन ए, ठीक है, Mukesh Ambani. Citizen and society पुस्तक का लेखक कौन है? तो दोस्तों जो 125 का राइट आंसर है वो है option B, Hamid Ansari ji, citizen and society के ऑथर है। ठीक है, तो देखते हैं अगला महत्वपूर्ण प्रश्न, पैरालंपिक्स में पदक जीतने वाली भारत की प्रथम महिला कौन बनी? तो दोस्तों जो 126 का राइट आंसर है वो है ऑप्शन सी, पैरालंपिक्स में जो दीपा मलिक थी इन्होंने पहली भारतीय महिला, ऐसी बात पहली भारतीय महिला होनी जो दिव्यांग होते हुए जिन्होंने ओलंपिक्स में मेडल जीता। ओलंपिक्स जो पैरालंपिक्स होते हैं दिव्यांगजनों के। ठीक है, तो चलिए देखते हैं अगले महत्वपूर्ण प्रश्न, निम्न में से किसे मिसाइल तकनीकी नियंत्रण रेजिम का पैंतीसवां सदस्य बनाया गया, एमटीसीआर का? तो दोस्तों जो इसका राइट आंसर है 127 का वो है ऑप्शन सी, 127 का ऑप्शन सी, भारत को एमटीसीआर का सदस्य बनाया गया है, मिसाइल टेक्नोलॉजी कंट्रोल रिजिम। ठीक है, इसकी इन्फॉर्मे फुल फॉर्म भी पूछी जा सकती है, आपको याद रखनी है, मिसाइल टेक्नोलॉजी कंट्रोल रिजिम। ठीक है, तो देखते हैं अगला महत्वपूर्ण प्रश्न, किस भारतीय मूल के पुरुष को नाइटहुड से सम्मानित किया गया? तो दोस्तों जो 128 का राइट आंसर है वो है ऑप्शन ए, हरपाल सिंह कुमार को। किस देश में सफलतापूर्वक शाहीन वन ए मिसाइल का परीक्षण परीक्षण किया गया? तो दोस्तों जो एक सौ उनतीस का राइट आंसर है वो है ऑप्शन बी, पाकिस्तान। तो दोस्तों ये Current Affairs के क्वेश्चन है, इस पर ज़्यादा ध्यान मत दीजिएगा दीजिएगा बट नॉर्मली नॉलेज होना चाहिए। तो देखते हैं अगले महत्वपूर्ण प्रश्न 130 से, लोबसेंग सोंगे किस देश के प्रधानमंत्री के रूप में पुनर्निर्वाचित किए गए? तो दोस्तों जो ये Current Affairs का क्वेश्चन है, इसका जो राइट आंसर है वो है डी, तिब्बत सरकार के निर्वासन, the Tibetan government in exile. ठीक है, लोबसेंग सोंगे। किस देश की संसद विश्व में प्रथम है जो पूर्ण रूप से ऊर्जा संचालित चालित है? Which country parliament became first in the world to run fully on solar energy? तो दोस्तों जो इसका राइट आंसर 131 का है वो है ऑप्शन डी, पाकिस्तान। बहुत अच्छा क्वेश्चन है। कौन पहला अंग्रेज क्रिकेटर है जिसने 10,000 टेस्ट रन बनाए? तो दोस्तों जो 132 का राइट आंसर है वो है ऑप्शन ए, एलिस्टर कुक ने, अंग्रेज खिलाड़ी, ब्रिटिश क्रिकेटर था जिसने 10,000 रन पहले बनाए थे। ठीक है, माउंट एवरेस्ट पर चढ़ने वाली सर्वाधिक सफल महिला कौन है? तो दोस्तों जो 133 का राइट आंसर है वो है ऑप्शन सी, लाकपा शेरपा। ठीक है, लाकपा शेरपा सबसे सफल महिला थी। ठीक है, तो चलिए बढ़ते हैं अगले महत्वपूर्ण प्रश्नों की ओर। सनवे ताइहू लाइट को विश्व का सबसे तीव्र गति वाला डैश डैश घोषित किया गया है। तो दोस्तों जो 134 का राइट आंसर है वो है ऑप्शन ए, सुपर कंप्यूटर। ठीक है, Euro Cup 2016 was won by, Euro Cup 2016 किस जीता गया था, किसके द्वारा? तो दोस्तों 135 का जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन सी, पुर्तगाल द्वारा। विश्व का प्रथम क्वांटम सक्षम उपग्रह मिसियस लॉन्च किया था। तो दोस्तों 136 का जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन डी, चीन ने। ठीक है, तो देखते हैं अगला प्रश्न। प्रथम ब्रिक्स फिल्म महोत्सव का आयोजन किया हुआ का, का आयोजन हुआ था। तो दोस्तों जो 137 का राइट आंसर है वो है ऑप्शन ए, नई दिल्ली में। ठीक है, तो देखते हैं अगला महत्वपूर्ण प्रश्न। विश्व का सबसे विशाल रेडियो टेलीस्कोप फास्ट प्रारंभ किया था। तो दोस्तों जो 138 का राइट आंसर है वो है ऑप्शन सी, चीन ने। सारे Current Affairs के क्वेश्चन है, आपको आइडिया मिल जाएगा कि किस तरह के Current Affairs के प्रश्न पूछे जाते हैं HPSSSB में, क्लरिकल के लेवल के एग्जाम में। Make in India, make in India पहल का एम्बेसडर है। तो दोस्तों जो इसका राइट आंसर है एक सौ उनचालीस का है वो है ऑप्शन सी, पीरूज खंबाटा। ठीक है, एम्बेसडर कौन है मेक इन इंडिया का? पीरूज खंबाटा। देखते हैं अगला प्रश्न। भारत की सबसे तीव्र गति की ट्रेन है, इंडिया फास्टेस्ट ट्रेन is. तो दोस्तों जो 140 का राइट आंसर है वो है ऑप्शन सी, शताब्दी एक्सप्रेस। इक्कीसवें विधि आयोग के अध्यक्ष है, the chairman of twenty first law commission is. तो दोस्तों जो इसका राइट आंसर है वो है ऑप्शन बी, न्यायमूर्ति Balbir Singh Chauhan, justice Balbir Singh Chauhan twenty first law commission के चेयरमैन है। ठीक है, तो देखते हैं अगले महत्वपूर्ण प्रश्न। आईओसी की प्रथम भारतीय महिला सदस्य कौन बनी? तो दोस्तों 142 का जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन ए, नीता अंबानी। कौन सा राज्य जीएसटी विधेयक को संशोधित करने वाला पहला राज्य बना? तो दोस्तों जो 143 का राइट राइट आंसर है वो है ऑप्शन बी, असम में संशोधन किया गया था। आईएनएस तारमुगली है प्रथम, क्या है first? INS Tarmugli is the first. तो दोस्तों जो इसका राइट आंसर है वो है option A, follow on water jet fast attack craft. ठीक है, क्या है follow on water jet fast attack craft है आईएनएस तारमुगली। ठीक है, तो चलिए बढ़ते हैं अगले महत्वपूर्ण प्रश्नों की ओर।
स्वच्छ हिमाचल पढ़ाई भी सफाई भी अभियान की शुरुआत की गई। तो दोस्तों जो 145 का राइट आंसर है वो है ऑप्शन सी HPCA द्वारा। भारत का वह पहला राज्य है जिसने रोटा वायरस वायरस रोटा वायरस टीकाकरण प्रोजेक्ट की शुरुआत की। Which state of India become the first state to launch rota virus vaccination project? तो दोस्तों जो 146 का राइट आंसर है वो है ऑप्शन ए हिमाचल प्रदेश ने की थी। 2015 की विश्व कप पैराग्लाइडिंग संपन्न हुई थी। तो दोस्तों एक का जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन ए भारत में हुई थी 2015 की पैराग्लाइडिंग। ठीक है, तो देखते हैं अगला प्रश्न। भारत का प्रथम ई विधान मोबाइल ऐप लॉन्च किया गया था। तो दोस्तों जो 148 का राइट आंसर है वो है ऑप्शन सी हिमाचल प्रदेश द्वारा। ठीक है, तो देखते हैं अगला महत्वपूर्ण प्रश्न। आईएनए से निम्न में से कौन सा कौन संबंधित रहा है आईएनए से? तो दोस्तों जो एक सौ उनचास का राइट आंसर है वो है ऑप्शन सी बख्शी प्रताप सिंह। ठीक है, आईएनए से संबंधित रहा है। ठीक है, तो देखते हैं अगला महत्वपूर्ण प्रश्न। भारतीय कैबिनेट के प्रथम स्वास्थ्य मंत्री कौन थे? तो दोस्तों जो 150 का राइट आंसर है वो है option B Rajkumari Amrit Kaur. Ice skating club Himachal Pradesh के किस जिले में स्थित है? तो दोस्तों एक सौ इक्यावन का जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन ए शिमला में। आइस स्केटिंग क्लब कहाँ पे है? शिमला में। ठीक है, शिमला डिस्ट्रिक्ट में, शिमला डिस्ट्रिक्ट में। ठीक है, तो चलिए देखते हैं अगले महत्वपूर्ण प्रश्न। इंदिरा गांधी मेडिकल कॉलेज अवस्थित है। तो दोस्तों एक सौ बावन का जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन बी शिमला में। ठीक है, Y S Parmar university of horticulture and forestry की स्थापना हुई थी। तो दोस्तों जो इसका राइट आंसर है एक सौ तिरपन का वो है ऑप्शन डी उन्नीस सौ पचासी में। ठीक है, तो देखते हैं अगले महत्वपूर्ण प्रश्न। हिमाचल प्रदेश का सबसे घनी आबादी वाला जिला है। तो दोस्तों एक सौ चौवन का जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन ए कांगड़ा। हिमाचल प्रदेश में अनुसूचित जाति आबादी राज्य की कुल आबादी का लगभग कितने प्रतिशत है? तो टोटल जनसंख्या का कितना आबादी अनुसूचित जाति की है, कितना प्रतिशत है? तो दोस्तों 155 का जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन सी 25%। तो देखते हैं अगला महत्वपूर्ण प्रश्न। निम्न कौन सा जिला सबसे पहले बनाया गया था? तो दोस्तों जो 156 का राइट आंसर है वो है ऑप्शन सी चंबा। ठीक है, सबसे पहले चंबा जिला बनाया गया था। हिमाचल प्रदेश की राज्य विधानसभा का पहला अध्यक्ष कौन था? तो दोस्तों जो एक सौ सत्तावन का जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन डी पंडित जयवंत राम। ठीक है, तो देखते हैं अगला महत्वपूर्ण प्रश्न। लोकप्रिय होली का त्यौहार अतुलनीय रूप से किस स्थान पर मनाया जाता है? The popular Holi festival is incomparably celebrated in which place? तो दोस्तों जो इसका राइट आंसर एक सौ अट्ठावन का है वो है ऑप्शन ए सुजानपुर में। ठीक है, तो देखते हैं अगला महत्वपूर्ण प्रश्न। स्वांग तेगी नृत्य किस त्यौहार पर प्रस्तुत किया जाता है? स्वांग तेगी डांस। तो दोस्तों जो एक सौ उनसठ का राइट आंसर है वो है ऑप्शन सी दिवाली के अवसर पर। हिमाचल प्रदेश के निम्न में से किस जिले में सबसे कम नेटवर्क सड़क है, सड़क नेटवर्क है, सबसे कम सड़क नेटवर्क कहाँ पे है? तो दोस्तों जो 160 का राइट आंसर है वो है ऑप्शन सी किन्नौर में। ठीक है, तो चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन।
183 इसके बीच में हिंदी और इंग्लिश थी, उसको भी लेफ्ट कर दिया क्योंकि वो इतना जरूरी नहीं है जितना जीके है, उसको आप नॉर्मली जो पढ़ते हैं क्योंकि उसमें क्वेश्चन रिपीट नहीं होते हैं इंग्लिश में भी और हिंदी में, ठीक है। तो देखते हैं क्वेश्चन, निम्न में से कौन सा एक परंपरागत ऊर्जा स्रोत है? Which one of the following is conventional energy source. तो दोस्तों एक सौ तिरासी का जो राइट आंसर है वो है option A, biomass energy. Biomass energy एक कन्वेंशनल एनर्जी का सोर्स है, ठीक है। तो देखते हैं अगला महत्वपूर्ण प्रश्न, सूर्य ग्रहण के समय ड्यूरिंग सोलर एक्लिप्स। तो दोस्तों जो इसका राइट आंसर है एक सौ चौरासी का वो है option C, the moon come in between the sun and the earth, ठीक है। तो देखते हैं अगला महत्वपूर्ण प्रश्न, एक सौ पचासी पे आते हैं। वैज्ञानिक जिन्होंने प्रथम बार खोज की पृथ्वी सूर्य के चतुर्दिक परिक्रमण करती है, the scientist who first discovered that the earth revolves round the sun was. तो दोस्तों एक सौ पचासी का जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन डी, कॉपरनिकस ने, ठीक है। जल का घनत्व होता है, डेंसिटी ऑफ वाटर is. तो दोस्तों जो एक सौ छियासी का राइट आंसर है वो है ऑप्शन बी, चार डिग्री सेल्सियस पर अधिकतम होती है, maximum at four degree Celsius, ठीक है। बॉल पेन निम्न किस सिद्धांत पर कार्य करता है? Ball pen functions on which one of the following principle. तो दोस्तों एक सौ सतासी का जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन ए, पृष्ठ तनाव, सरफेस टेंशन, ठीक है। तो देखते हैं अगले महत्वपूर्ण प्रश्न, जब बर्फ पिघलती है तो उसका when ice melt it it is. तो एक सौ अट्ठासी का जो राइट आंसर है दोस्तों वो है ऑप्शन बी, आयतन घटता है, वॉल्यूम डिक्रीज, ठीक है। तो देखते हैं अगला महत्वपूर्ण प्रश्न, ध्वनि की तरंगें नहीं गुजर सकती है। तो दोस्तों जो एक सौ नवासी का राइट आंसर है वो है ऑप्शन डी, पूर्ण निर्वात से होकर, ए परफेक्ट वैक्यूम से साउंड वेव्स नहीं गुजर सकती। तो देखते हैं अगला महत्वपूर्ण प्रश्न, अति उच्च तापमान मापने के लिए प्रयुक्त उप-, उपकरण है। तो दोस्तों जो एक सौ नब्बे का राइट आंसर है वो है ऑप्शन ए, पायरोमीटर, ठीक है। Pyrometer device used to measure very high temperature, ठीक है, पायरोमीटर के द्वारा। तो देखते हैं अगले महत्वपूर्ण प्रश्न 191, मानव नेत्र के रेटिना पर बनता प्रतिबिंब होता है, the image formed on the retina of a human eye is. तो दोस्तों एक सौ इक्यानवे का जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन ए, वास्तविक तथा उल्टा, रियल एंड इन्वर्टेड, ठीक है। तो देखते हैं अगला महत्वपूर्ण प्रश्न, फ्यूज वायर किस मिश्र धातु का बना होता है? A fuse wire is made of an alloy of. तो दोस्तों एक सौ बयानवे का जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन बी, टिन तथा लेड का, टिन एंड लेड, ठीक है। तो देखते हैं अगला महत्वपूर्ण प्रश्न, एक रडार बीम बनी होती है, a radar beam consist of. तो दोस्तों जो एक सौ तिरानवे का राइट राइट आंसर है वो है ऑप्शन ए, सूक्ष्म तरंगों से, ठीक है। एक रडार बीम बनी होती है सूक्ष्म तरंगों से। तो देखते हैं अगले महत्वपूर्ण प्रश्न, एक सौ चौरानवे पे आते हैं, प्रशीतन में प्रयुक्त गैस होती है, the gas used in a refrigerator is. तो दोस्तों एक सौ चौरानवे का जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन ए, जब प्रसारित होती है तो ठंडी होती है, the gas used in a refrigerator is, जब प्रसारित होती है तो ठंडी होती है, प्रशीतन में प्रयुक्त गैस, ठीक है, कूल्ड डाउन व्हेन एक्सपेंडेड, ठीक है। तो देखते हैं अगला महत्वपूर्ण प्रश्न एक सौ पचानवे, भूविज्ञानी वस्तु की तिथि निर्धारण में प्रयुक्त रेडियो सक्रिय पदार्थ है, पर प्रयुक्त रेडियो सक्रिय पदार्थ है, radioactive substance used in dating geological object is. तो दोस्तों एक सौ पचानवे का जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन सी, सी फोर्टीन। मक्खन एक कलील है जो बनता है जब, butter is a colloid formed when. तो दोस्तों जो एक सौ छियानवे का राइट आंसर है वो है ऑप्शन ए, जल का वसा में परिक्षेपण होता है। Water is dispersed dispersed in fat. ठीक है, तो देखते हैं अगला आखिरी तीन प्रश्न, चार प्रश्न। तो एक सौ सतानवे निम्न कौन सा एक रासायनिक परिवर्तन नहीं है? तो दोस्तों एक सौ सतानवे का जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन बी, जल का हिमीकरण, freezing of water chemical changes नहीं है। बाकी भोजन का पकना, digestion, digestion of food, curding of milk, ripe ripening of fruits. ठीक है, तो ये है सारे केमिकल चेंजेस। तो देखते हैं एक सौ अट्ठानवे निम्न में से कौन सी धातु सबसे नरम है? तो दोस्तों एक सौ अट्ठानवे का जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन डी, सोडियम। ठीक है, तो सबसे नरम धातु कौन सी है? तो वो है सोडियम। तो इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन डी, एक सौ अट्ठानवे का डी। एक सौ निन्यानवे शुष्क बर्फ बर्फ है, ड्राई आइसिस किसको कहते हैं? तो दोस्तों जो ये क्वेश्चन है बहुत इंपॉर्टेंट है, जो इसका राइट आंसर है वो है ऑप्शन ए, बहुत आसान है, सी ओ टू, कार्बन डाइऑक्साइड को शुष्क बर्फ भी कहते हैं। ठीक है, glass is best described as, glass की उत्तम व्याख्या निम्न में से किस रूप में है? तो दोस्तों जो दो सौ का जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन सी, अतिशीतित द्रव, सुपर कूल्ड लिक्विड। तो दोस्तों वीडियो को पूरा अंत तक देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। इस वीडियो का आप जरूर फायदा उठाएंगे एग्जाम के लिए। आपको बताना चाहूंगा इसमें बहुत सारे कम से कम पंद्रह से बीस क्वेश्चन ऐसे हैं जो इधर से उधर आ रखे हैं, जो मैंने इससे पहले क्वेश्चन पेपर आपके साथ साझा किया है छः सौ सत्तावन कोड का, कोड का फूड सेफ्टी ऑफिसर का, वहाँ से कम से कम दस से पंद्रह क्वेश्चन वहाँ पर यहाँ से आए हुए थे, लगभग इतने थे। लिंक आप अगर आप कोरिलेट करेंगे तो देख सकते हैं। ठीक है, तो आप जरूर देखिए इस तरह के, और जो भी HPSSSB के क्वेश्चन पेपर मिलते हैं उनको जरूर सॉल्व क्या करें, वो आपकी प्रिपरेशन में चार चांद लगा सकता है। आप किताबें तो पढ़िए, लेकिन ये जो टेस्ट सीरीज टाइप के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर होते हैं ये बेस्ट होते हैं प्रिपरेशन के लिए। ठीक है, तो दोस्तों वीडियो को लाइक तो आपने कर ही लिया होगा, चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब कर लिया होगा। तो बाकी PSD के यूट्यूब चैनल पर जो भी वीडियो अपलोड हो रहा है जरूर देखें, आपकी हेल्प के लिए ही कर रहा हूँ, बाकी अपनी भी हेल्प होती है, आपकी भी हेल्प होती है। ठीक है, तो मुझे दीजिए इजाज़त, जुड़े रहिए PSD के साथ।